हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका इस चैनल में। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में डिस्कस करेंगे यूजी पीजी के सब्जेक्ट या मीडियम को चेंज करने के बारे में। बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि हमको विषय एवं माध्यम चेंज करना है, बीए Bsc बीकॉम या एमए एमकॉम एमएससी में आपने जो सब्जेक्ट चॉइस किया था अब वो आपको सब्जेक्ट है जो कि चेंज करना है, या जो आपने मीडियम सेलेक्ट किया था उसको आप चेंज करना चाहते हैं, यानी कि आपने इंग्लिश मीडियम सेलेक्ट किया था और आप हिंदी मीडियम में करना चाहते हैं, या आपने हिंदी मीडियम सेलेक्ट किया था आप इंग्लिश मीडियम में सेलेक्ट करना चाहते हैं, तो वो कैसे करना है। और सब्जेक्ट आपने जो गलत सब्जेक्ट चॉइस किया था लेकिन अब वो आप सब्जेक्ट को चेंज करना चाहते हैं तो वो सब्जेक्ट को कैसे चेंज करना है, ये पूरा का पूरा प्रोसेस हम इस वीडियो के माध्यम से जानने वाले हैं कि आपको सब्जेक्ट चेंज करने के लिए और मीडियम को चेंज करने के लिए क्या-क्या करना पड़ेगा, क्या-क्या उसकी जो प्रोसेस होती है वो हम इस वीडियो के अंदर देखने वाले हैं। तो जो भी मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को सब्सक्राइब कर लेना होगा, साथ में बेल आइकन का बटन होता है उसे भी दबा लेना होगा। प्लीज़ यार एक रिक्वेस्ट है आपसे, वीडियो को पूरा देखें, बिना स्किप किए वीडियो को देखें और पसंद आते है तो वीडियो को लाइक अभी से कर दें। तो चलिए दोस्तों, अब ज़्यादा टाइम ना लेते हुए करते हैं वीडियो को शुरू। तो फ्रेंड्स, सब्जेक्ट चेंज करने के लिए क्या प्रोसेस होता है वो मैं आपको अब बताने वाला हूं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, जब भी आप अपना Enrollment Rejistration करते हैं, Enrollment Rejistration, Enrollment Rejistration कैसे करना है इसका मैं एक वीडियो बना चुका हूं फ्रेंड। जब आप अपना Enrollment Rejistration करते हैं उसी टाइम पर आप अपना जो कि सब्जेक्ट या मीडियम होता है वो चेंज कर सकते हैं। सब्जेक्ट या मीडियम चेंज कर सकते हैं, आप अपना जो भी सब्जेक्ट चेंज करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं और अपना मीडियम भी चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं। कब कर सकते हैं फ्रेंड्स? जब आप Enrollment Rejistration करेंगे उस टाइम ही कर सकते हैं ओनली, और किसी के माध्यम से आप नहीं कर सकते हैं। और एक बात और एक बात बता दूं मैं आपको, अगर आपने एनरोलमेंट में जो भी सब्जेक्ट या जो भी मीडियम सिलेक्ट कर लिया है फिर उसे आप कभी भी चेंज नहीं कर पाएंगे फ्रेंड्स। तो एक बात जरूर ध्यान रखें, जब आप Enrollment Rejistration करते हैं उसी टाइम पर आप अपना सब्जेक्ट या अपना आप जो मीडियम है वो चेंज कर सकते हैं और किसी के माध्यम से भी आप चेंज नहीं कर सकते हैं। तो मैं आपको प्रूफ के माध्यम से भी आपको बता देता हूं। तो फ्रेंड्स देखिए, मैंने एक एनरोलमेंट का एक फॉर्म जो कि ओपन कर लिया है एक कैंडिडेट का, एनरोलमेंट फॉर्म मई 2019, एक जो डी ए वी बी यूनिवर्सिटीज़ का है जो कि मैंने फॉर्म ओपन कर लिया है। लेकिन जो Enrollment Rejistration का प्रोसेस क्या होता है वो पूरा का पूरा मैं बता दे चुका हूँ। एमपी में जितने भी यूनिवर्सिटीज़ होती हैं सभी का सेम प्रोसेस रहता है, किसका, Enrollment Rejistration का। अगर आपने वीडियो नहीं देखा तो वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जो कि रजिस्ट्रेशन करना सीख जाएंगे। ओके, जब आप यहाँ पर आते हो, अपना एनरोलमेंट फॉर्म को ओपन करते हो, आप अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ डालकर, तो आपको यहाँ पर इस जगह पर यहाँ पर एक तो सिलेक्ट ब्रांच का ऑप्शन दिखाई देता है, एक मीडियम का ऑप्शन आपको दिखाई देता है। सिलेक्ट ब्रांच में आपको अपनी जो भी ब्रांच या जो भी सब्जेक्ट जो कि आप सिलेक्ट करना चाहते हैं वो आप जो कि यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, जो भी आप ब्रांच वो सिलेक्ट कर सकते हैं, और जो भी आप अपना मीडियम सिलेक्ट करना चाहते हैं वो भी आप कर सकते हैं। मैं इसको ओपन करके दिखा देता हूँ आपको। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं यहाँ से जब सिलेक्ट ब्रांच पर ऑप्शंस पर ओके करूँगा और जब मीडियम के ऑप्शंस पर ओके करूँगा तो क्या ऑप्शंस आता है। देखिए पहले मैं मीडियम के ऑप्शंस पर आपको ओके करके दिखा देता हूँ, हिंदी और इंग्लिश। यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना होगा कि आपको हिंदी करना लेना है या आपको इंग्लिश लेना है। तो दोनों में से आप जो कि एक सिलेक्ट कर ले। एक बात ध्यान रखना, जो भी आप सिलेक्ट कर लोगे वो हमेशा हमेशा के लिए सिलेक्ट हो जाएगा और फिर आप इसको कभी भी चेंज नहीं कर पाएंगे। एनरोलमेंट का मतलब ही यही होता है। क्या होता है एनरोलमेंट का मतलब फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं, जब आप एडमिशन लेते हैं, एडमिशन लेने के बाद जब आप एडमिशन लेते हैं उस टाइम पर अगर आपसे कोई भी गलतियां हो जाती हैं तो वो गलतियों को Enrollment Rejistration के टाइम पर सही कर लिया जाता है, तभी ये आपसे एनरोलमेंट जो कि फॉर्म फिर से जो कि अप्लाई करवाया जाता है। तो यहाँ से हम जो कि मीडियम को सिलेक्ट कर लेते हैं और जब मैं यहाँ से सिलेक्ट ब्रांच पर ऑप्शन पर ओके करूँगा तो हमारे सामने जो ब्रांच के ऑप्शंस होंगे वो आ जाएंगे। जैसे कि आपने B A, B com, Bsc जो भी सिलेक्ट किया है उसके अंदर जो भी सिलेक्ट, उसमें जो भी आपके सब्जेक्ट होते हैं वो आप सिलेक्ट करना चाहते हैं जो भी, तो आप इनमें से जो कि आप ऑप्शंस पर ओके कर सकते हैं। इनमें से मैं इनमें ये आपके में नहीं आ रहे होंगे क्योंकि अलग-अलग ब्रांच में अलग-अलग सब्जेक्ट में अलग-अलग आते हैं, तो ये कैंडिडेट का एक अलग है, इसलिए इसमें अलग सब्जेक्ट आ रहे होंगे। तो लेकिन जो प्रोसेस मैंने आपको बताया है प्रोसेस बिल्कुल सेम है, कोई भी आपको इफेक्ट नहीं पड़ेगा। आप जैसा मैंने बताया है वैसा आप कर लीजिएगा, यानी कि सब्जेक्ट चेंज या मीडियम चेंज करना अब आप लोग जो कि सीख गए होंगे। तो ये था पूरा का पूरा प्रोसेस मीडियम चेंज और सब्जेक्ट चेंज करने का। बहुत सारे कमेंट भी आ रहे थे कैसे करना है, तो मैंने वीडियो के माध्यम से आपको प्रूफ के साथ में बता दिया। तो जो भी मेरे चैनल पहले आप विजिट करें, रिक्वेस्ट करूँ चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबा लेना है फ्रेंड्स, और वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को यहीं पर करते हैं समाप्त, तो मिलती है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।